दोस्तों, आज हम बात करेंगे दोस्ती की। जी हाँ, दोस्ती की। दोस्ती वह होती है जहाँ समर्पण होता है, जहाँ एक दूसरे की समझ होती है, जहाँ जब एक को एक की ज़रूरत होती है तब दूसरा हमेशा तैयार खड़ा होता है। अगर हम दोस्ती में उदाहरण देते हैं तब भगवान कृष्ण और सुदामा की दोस्ती का चित्रण हमारे सामने आ जाता है। मगर एक ऐसा दोस्त हमारे पास भी है, या कहूँ कुछ दिन में हम ये कहेंगे कि एक ऐसा दोस्त हमारे पास हुआ करता था जिसने हमेशा हमको सिर्फ दिया ही दिया, कभी कुछ मांगने की अपेक्षा नहीं रखी हो। तो आप उस दोस्त को क्या कहेंगे और उसको किस प्रकार से रखेंगे? हम्म, सही कहा, उसको हम शुक्रिया अदा करेंगे और उसको खोने से डरेंगे, है ना? मगर हम सब लोगों का दोस्त है जिसने कभी ना किसी से जात पूछी, ना धर्म पूछा, बस देता ही गया। वो मेरा ही नहीं, आपका भी दोस्त है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ प्रगति की, उन वृक्षों की जिन्होंने हमें सांस दी, हवा दी, फल दिए और तो और गर्मी में छाया प्रदान की, बरसात में भी आश्रय बने, पक्षियों का भी सहारा बने। मगर हमने क्या, हम्म, उनका कटान शुरू किया, उनको काटना, उसके बाद भी वह देने से नहीं रुके। उन कटी हुई लकड़ी से हमारे घर की हिफाजत करने वाले दरवाजे बने, बैठने के लिए कुर्सियाँ और रखने के लिए टेबल बने। वाह, क्या खूब दोस्ती निभाई उन वृक्षों ने। मगर क्या हम सभी ने अच्छे दोस्त कहलाने लायक कार्य किया? नहीं। मगर ऐसा नहीं है दोस्तों, आज भी हम ही में से कुछ लोग हैं जो वृक्षों से और प्रकृति से प्रेम करते हैं। उन अनगिनत नाम आज भी हमारे पास हैं या आपके आसपास होंगे, जो अपने घर में गार्डन लगाते हैं, सुबह शाम उनको पानी भी देते हैं। मगर क्या एक या दो गार्डन लगाने से पर्यावरण में शुद्धता होगी? शायद नहीं। नहीं नहीं, मैं डरा नहीं रहा हूँ, मगर पर्यावरण शुद्ध होगा, पेड़ बचेंगे, हवा भी शुद्ध होगी। मगर कैसे?
ऐसे कि हमको जागरूक होने के साथ अपने साथियों और अपने परिवार के लोगों को और आसपास के लोगों को भी जागरूक करना पड़ेगा। क्या कहा? ये संभव नहीं है। जनाब, यही तो गलतफहमी है। जागो और चलो, काफिला जुड़ता चला जाएगा। नहीं होता विश्वास तो आइए ब्रजभूमि में और देखिए Yamuna Mission का कार्य। एक अकेले शुरुआत की थी Yamuna Mission के संस्थापक श्री प्रदीप बंसल जी ने और आज काफिला जुड़ता चला गया। एक के बाद एक वृक्ष लगते चले गए और आज अनगिनत वृक्ष लग चुके हैं। है ना सराहनीय कार्य, है ना खूबसूरत कार्य Yamuna Mission का?